नमस्कार दोस्तों भक्तिनगरी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में खीरा देखने का क्या मतलब होता है इसके साथ ही यदि आप सपने में खीरा खाते हैं या खीरे का धेर देखते हैं या बहुत सारा खीरा एक जगा इक कठ्था देखते हैं या फिर खरीते हुए देखते हैं या फिर खीरा को काटते हुए देखते हैं या खड़ाब खीरा देखते हैं या खीरे का बाग बगीचा देखते हैं या फिर पोधों में खीरा लगा हुआ देखते हैं तो यह सपना हमें आने वाले समय के लिए क्या संक सपने में खिरा देखनेमे का मतलब है कि आपको स्वास्तलाइब और खुशी की प्रापति होगी। बहुत सारे खीरे एक जगा इकठा देखना भी अच्छा सपना माना जाता है यह सपना संकेत करता है कि आने वाले समय में आपको अपने नौकड़ी या व्यापार में लाप होगा और अगर आप सपने में खीरा को खाते ही देखते हैं तो यह सपना भी अच्छा होता है यह सपना संकेत करता है कि आने वाले समय में आपकी परिशानिया दूर होने वाली है अगर आपको कोई आर्थिक परिशानी है और आप ऐसा सपना देखते हैं तो संकेत होता है कि आपकी आर्थिक परिशानी तूर होने का समय आ गया है अगर कोई व्यक्ति सपने में खीरा काटते ही भी देखता है तो यह सपना भी अच्छा होता है इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपको नए अबसर मिलने वाले हैं और इन अबसर से आपको लाब भी प्राप्त होंगे और सपने में खीरा खरिदने का मतलब है कि आने वाले समय में आपको अपने लोगों का सहयोग मिलेगा आप जो भी कारे करते हैं आपको लोगों का साथ मिलने वाला है लेकिन अगर कोई व्यक्ति अपने सपने में खड़ाब खीरा देखता है तो यह सपना अच्छा नहीं होता है यह सपना संकेत करता है कि आने वाले समय में आपको कोई आर्थी खानी हो सकता है और सपने में खीरा का पोधा या फिर खीरे का बाग बगीचा दिखना भी बहुत सुपसपना माना जाता है तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूले धन्यवा जै माता रानी